नमस्कार, आर्या न्यूज देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ ऋषभ चौहान। 22 January का इंतजार राम भक्तों को बेसब्री से है और हो भी क्यों ना, 500 साल से राम भक्तों ने इस दिन का इंतजार किया है। Ram Lalla को उनके स्थान पर विराजमान करने के लिए आंदोलन किए, बड़ी-बड़ी कुर्बानियां दी, यहां तक कि सीने पर गोलियां खाईं और अब 500 वर्षों के अथक प्रयास के बाद प्रभु श्री राम का मंदिर बनकर तैयार है। लेकिन अयोध्या में Ram Janmabhoomi मुक्ति का आंदोलन करीब 450 साल से चलने की बात कही जाती है, मगर सन 1980 के दशक में इस आंदोलन को देश भर में फैलते देखा गया। लेकिन क्या आप जानते हैं, एक ऐसे भी राम भक्त थे जिन्होंने इस आंदोलन को गांव-गांव तक पहुंचाया और रामशिलाओं के जरिए इस आंदोलन को एक झटके में पूरे देश में फैला दिया, जिनका नाम है moropant pingale. जी हाँ, आज हम आपको राम भक्त moropant pingale के संघर्ष की कहानी सुनाएंगे, जिन्होंने Ram Janmabhoomi आंदोलन में अहम योगदान दिया। दरअसल पिंगले ही अयोध्या आंदोलन के असली रणनीतिकार थे। उनका ही आइडिया था कि देश भर में रामशिलाएं घुमवाई जाएं। फिर उन्होंने पुजवा कर हजारों लोगों से उनका भावनात्मक रिश्ता बनाया जाए। इसी प्रयोग के तहत देश भर में कोई 3 लाख रामशिलाएं पूजी गई। फिर गांव से तहसील, तहसील से जिला, जिले से राज्य मुख्यालय होते हुए कोई 25,000 शिलाएं अयोध्या के लिए निकली थीं। करीब 6 करोड़ लोगों ने रामशिला का पूजन किया। 40 देशों से पूजित शिलाएं अयोध्या आई। पहली शिला बद्रीनाथ में पूजी गई। पूजने वाले हर व्यक्ति ने सवा रुपया भी चढ़ाया। यानी अयोध्या के शिलान्यास से 6 करोड़ लोगों ने सीधे भावनात्मक रूप से जुड़े। इससे पहले उत्तर प्रदेश में इतना सघन और घर-घर तक पहुंचने वाला कोई आंदोलन नहीं हुआ। गौरक्षा आंदोलन भी इतना बड़ा नहीं बन पाया। पिंगले के प्रयोग का असर ये हुआ कि गांव में रह रहा भारत राम मंदिर के लिए संकल्पबद्ध हो उठा। देश भर के साधु संत आंदोलित हो उठे। जिस गांव ने भी शिला के लिए दान किया उसके सम्मान की खातिर जान तक देने के लिए तैयार हो गए। यही वजह थी कि moropant pingale को Ram Janmabhoomi आंदोलन का फील्ड मार्शल कहा जाता है। moropant का जन्म 30 अक्टूबर सन 1919 को जबलपुर, मध्य प्रदेश में हुआ था। वे वैसे महाराष्ट्र के चित्तपावन ब्राह्मण थे। नागपुर के मॉरिसस कॉलेज से उन्होंने स्नातक किया। पिंगले आरएसएस के पहले सर संघ संचालक डॉक्टर हेडगेवार के हाथों गढ़े गए थे। सन 1930 में ही वे संघ के संपर्क में आ गए थे। सन 1941 में पढ़ाई खत्म करने के बाद उन्होंने प्रचारक जीवन की शुरुआत की। सबसे पहले उनको मध्य प्रदेश के खंडवा का सह विभाग प्रचारक बनाया गया। बढ़ते बढ़ते वह सह कार्यवाहक के पद तक पहुंचे। moropant pingale के संचालन में ही सन उन्नीस में राम जानकी यात्रा आंदोलन शुरू हुआ था। वे इस यात्रा के संयोजक और नियंत्रक थे। इसमें उत्तर प्रदेश और बिहार में सात रथ निकाले गए। इन रथों में राम को कारावास के भीतर दिखाया गया। यह अयोध्या में राम की स्थिति का जीवंत चित्र था। इन रथों ने हिंदी पट्टी में लोगों के अंदर विद्रोह जगा दिया। उन्होंने राम की खातिर कुछ भी कर गुजरने के लिए तैयार कर दिया। पिंगले पहले भी ये प्रयोग कर चुके थे। अयोध्या के लिए किया गया प्रयोग पिंगले का पहला अनुभव नहीं था। पिंगले इससे पहले भी एक मिशन की खातिर पूरब से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण को मत देने वाले काम को अंजाम दे चुके थे। इतिहास में दर्ज साल सन उन्नीस सौ बयासी तिरासी की तारीख उनकी अभूतपूर्व संगठनात्मक क्षमता की गवाह है। इस दौरान पूरे देश में एकात्मता यात्रा निकालने की तैयारी थी। देश भर में तीन यात्राएं निकालने की योजना बनी। इन तीन यात्राओं के मार्ग से इसके पीछे एक दर्शन समझा जा सकता है। पहली यात्रा थी हरिद्वार से कन्याकुमारी तक, दूसरी काठमांडू के पशुपतिनाथ मंदिर से रामेश्वरम धाम तक और तीसरी यात्रा बंगाल में गंगा सागर से सोमनाथ तक तय की गई। इन यात्राओं के कुछ प्रतीक तय किए गए। गंगा माता और भारत माता की आराधना के लिए गंगा जल साथ लिया गया। भारत माता का चित्र तो मुख्य प्रतीक था। इन मुख्य यात्राओं के रास्ते में सैकड़ों छोटी-छोटी यात्राओं का संगम भी हुआ। तीन यात्राओं को करीब पचास हजार किलोमीटर की दूरी तय करनी थी। इसके बाद उन्हें एक निश्चित समय पर नागपुर शहर में दाखिल होना था। उस दौरान में यह बेहद अविश्वसनीय सा था, मगर ये चमत्कार हो ही गया। इसके पीछे भी moropant pingale का ही दिमाग था। इन तीन यात्राओं में देश भर के पौने सात करोड़ नागरिकों ने हिस्सा लिया और जिसके बाद राम मंदिर के लिए लंबा आंदोलन चला, जिसके कारण अयोध्या में भगवान श्री राम का मंदिर बन चुका है। moropant pingale इन सबसे यही सीख दे गए कि अगर आप सही हैं और अपने हक के लिए लड़ रहे हैं तो फिर आपका कठिन परिश्रम कभी विफल नहीं होता। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर करना और लाइक करना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर करना और लाइक करना मत भूलना। और देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे चैनल आर्या न्यूज़ को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूं आपसे किसी और वीडियो में। धन्यवाद।